नमस्ते बहन, और इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर बात करने जा रहे हैं, गर्भावस्था कितने सप्ताह तक चलती है, या फिर कह सकते हैं कि प्रेगनेंसी कितने सप्ताह की होती है। और इसके बारे में मैं आपको अच्छी जानकारी दूंगी और आपको बता दूं कि यह यह जानकारी न केवल गर्भवती महिलाओं के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि उनके परिवार और दोस्तों के लिए भी है। तो आइए इस बारे में जानते हैं, मगर उससे पहले कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दे। सबसे पहले आपको बता दूं कि गर्भावस्था की गणना उस समय से की जाती है जब आपके अंतिम मासिक धर्म LMP हुआ था, और उस दिन के पहले दिन से ही गर्भावस्था की गणना शुरू हो जाती है। और डॉक्टर क्या करते हैं कि इस तरीख को अपने रिकॉर्ड में सेव कर लेते हैं, और इसके बाद में जब आप शिशु को जन्म देती है तो उस समय तक की गणना की जाती है और यह बताया जाता है कि आपकी गर्भावस्था या प्रेगनेंसी कितने समय तक चली थी। कई बार क्या होता है कि यह LMP की तारीख याद नहीं रहती है, तो ऐसे में डॉक्टर क्या करते हैं कि अल्ट्रासाउंड का उपयोग करते हैं और इससे गर्भावस्था की उम्र का पता चल जाता है। अब बात करते हैं कि प्रेगनेंसी कितने सप्ताह की होती है। वैसे तो आपको बात दे कि महिलाओं के गर्भाशय के कुल सप्ताह के बारे में सही जानकारी नहीं दे सकते हैं, क्योंकि यह प्रत्येक महिला में कुछ ऊपर नीचे हो सकती है, मगर आमतौर पर एक सामान्य गर्भावस्था 40 सप्ताह तक की होती है। इसका मतलब हुआ कि प्रेगनेंसी 40 सप्ताह की होती है और इसके बाद में महिला अपने गर्भ से एक शिशु को जन्म देती है, जो कि लड़का या लड़की हो सकती है। मगर प्रत्येक महिला 40वें सप्ताह में ही बच्चे को जन्म दे यह जरूरी नहीं है, बल्कि कुछ महिला ऐसी होती है जो कि 40वें सप्ताह के बाद भी बच्चे को जन्म देती है, जिसके कारण से कहा जाता है कि गर्भावस्था 38 से 42 सप्ताह की होती है, क्योंकि प्रत्येक महिला 38 से 42 सप्ताह के बीच में ही बच्चे को जन्म देती है। अब आपका गर्भावस्था 40 सप्ताह का होगा या 42 सप्ताह का होगा, इस बारे में कहना मुश्किल है, क्योंकि इस बारे में जब ही पता चलेगा जब आप बच्चे को जन्म देगी। मगर एक बात का ध्यान रखें कि ज़्यादातर महिला का गर्भावस्था 40 सप्ताह तक ही होता है। आपको बता दें कि यह 40 या फिर 42 सप्ताह का समय जो होता है उसे असल में तीन तरह के तिमाहियों में विभाजित कर दिया जाता है और इस तिमाही में सप्ताह को कुछ इस प्रकार बांटा जाता है। पहली तिमाही सप्ताह 1 से 12, दूसरी तिमाही सप्ताह 13 से 24, तीसरी तिमाही सप्ताह 25 से 40 या 42 तक। तो इस तरह से इस समय को सप्ताह में बांटा जाता है। तो आशा है कि जानकारी आपके लिए उपयोगी थी। अगर कुछ पूछना है तो कमेंट कर देना।